हलो बच्चों, वेलकम बाक टू दी चैनल और आज का क्वेशन क्लास 10 चाप्टर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से एक बहुत important question है और अगर आप भी शौक रखते हो अच्छे अच्छे questions प्राक्टिस करने का तो आपका सामना इस question से जरूर हुआ होगा क्योंकि ये question almost every reference book का part है तो आओ जरा आज की class में सीखते हैं इस question का detailed solution ताकि ऐसे सारे questions करने में आपको आज के बाद कोई problem ना आए और अगर आप ऐसे और questions बाकी chapter से भी practice करना चाहते हैं तो हमारी playlist class 10 exam series question को जरूर follow करें और उससे आपको मिलेंगे सारे important questions सारे chapter हो से और वोग playlist बनाई गई है pure examination point of view से तो जल्दी से देखते हैं आज का question क्या है तो आज का question कहता है if ratio of sum of n terms of two ap's is 7n plus 1 is to 4n plus 27 then find the ratio of their 11th term आपको दिया हुआ है पहली ratio का sn जो की है 7n plus 1 और इसके साथ आपको ratio में दिया हुई है दूसरी ap का sn जो की है s-n और वो आपको दिया हुआ है ratio में 4n plus 27 और यह दोनो ratio में दिये हुए आपको आपने का सर पहली जो ap है उसका sn है 7n plus 21 तो पहली ap के हम sn को क्या लिख सकते हैं आप सब जानते हो sn का formula और sn का formula होता है n by 2 2a plus n minus 1 into d और दूसरी ap का sn दिया हुए आपको 4n plus 27 और उसको हम लिख सकते हैं n by 2 2a dash plus n minus 1 d dash आपने का सर यह a dash d dash क्यों लिया क्योंकि हम नहीं बोल सकते हैं कि इसके सामने हमने लिख दिया 7n plus 1 divided by 4n plus 27 मैस आपसे एक ही चीज मांगती है कि आपको कोई भी question को रटना नहीं है क्योंकि जो भी चीज आप रटते हो वह आपको जादर time तक याद नहीं रहती तो जदी से अगर इसका detailed solution देखें तो यह n by 2 n by 2 cancel हो जाएगा क्योंकि उपर इन्टू डी अपॉन 2a डाश प्लस n-1 इन्टू डी इस एक्वल टू 7n प्लस 1 अपॉन 4n प्लस 27 आपने का सर अब क्या करें मैंने का बहुत असाम सी बात है यहाँ पर समझने की बहुत जरूरत है सिरफ अगले एक मिनट में आप सारे questions का answer समझ जाओगे मेरी बात ध्यान क्या है आपको निकालना है 11th term मतलब a11 अब a11 होता क्या है a11 होता है a plus 10 d a plus 10 अब आपको पता है कि अगर मेरे पास a plus 10 आ गया तो a plus 10 को मैं लिख सकता हूँ a11 तो आपने का सर यहाँ पर मुझे a plus 10 चाहिए तो मैंने का a plus 10 लाने के लिए आपको n की एक value put करने पड़ेगी यही बस आपको सूचना है तो देखो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मेरी बात को अगले 30 seconds ध्यान समझना अगर मैं n को आपने का सर आपने n को क्या लाना है 10 लाना है तो आप n को 11 डाल दो अगर मैं n को 11 डाल देता हूँ तो यह हो जाएगा 2 a plus 10 d और आपको बता है अगर a b की 11 टर्म मुझे निकालनी है तो वो होती है a plus 10 d ना की 2 a plus 10 d तो आपने का सर 2 common ले लो तो अगर मैं 2 common लेता हूँ तो यह तो हो जाएगा a मगर यह हो जाएगा 5 d और a plus 5 d होती है 6th term a 6 मगर मुझे निकालनी है 11th term तो आपको सोचना है कि मैं ऐसा क्या number डा बाद भी 10 बच जाए तो फबसे पहले हमने सोचा कि अगर मैं n को 21 डाल देता हूँ तो 21-1 this will be 20 और 20 कसे 2 common लोंगा तो आ जाएगा 10 मेरा solution मतलब मेरा answer तभी आएगा जब मैं n को 21 डालूँगा मेरी बात आपको अच्छी तरह समझ में आई होगी अगर मुझे 21st term निकालन होती तो मैं n को क्या डालता अगर मुझे 21st term निकालने है तो मुझे चाहिए था a plus 20d और मुझे अगर यहां 20 चाहिए तो यहां पर मुझे ऐसा नंबर चाहिए जिसको 2 से डिवाइड करने पर 20 आए तो मुझे यहां चाहिए 40 तो 40 अगर मुझे यहां चाहिए तो इस किया put n is equal to teacher को बोला put n is equal to 21 और हमने पूरे question में n की जगा 21 डालना है और हमारा answer हमारे सामने होगा 2a plus 21 minus 1 into d upon 2a dash plus 21 minus 1 into d is equal to यहां 7 into 21 plus 1 upon 4 into 21 plus 27 और उपर आगया आपके पास 2a plus 20d upon 2a dash plus 20d dash is equal to 7 into 21 is 147 and 147 plus 1 is 148 and this is 111 और अब आपने क्या करना है आपने उपर से 2 common ले लेना है हमने लिया उपर से 2 common बचा a plus 10d और नीचे से भी लिया 2 common तो इधर बचा a dash plus 10d dash और is equal to 148 by 111 और आप सबको पता है यह 2 से 2 cancel हो गया और a plus 10d को हम लिख सकते हैं 11th term और a dash plus 10d dash को हम लिख सकते हैं a dash 11th term और 148 और 111 को हम 37 से cancel कर सकते हैं which is 4 by 3 तो answer आगया आपका 4 by 3 which is the right answer of this question मगर यहाँ पर हमारी वीडियो खतम नहीं होती ऐसा ही एक और question आपके सामने आपके सामने आप सरा देखते हैं इस question को same question है बट आपको इस question में आप निकालना है ratio of their mth term तो आपको पता है कि आपको दिया हुआ है sn by s dash n is equal to 7n plus 1 by 4n plus 27 और sn को आप लिख सकते हो n by 2 2a plus n minus 1 into d और निचे आप n by 2 2a dash plus n minus 1 d dash same steps follow कर रहा हूँ जो पिछले question में किये थे 7n plus 1 by 4n plus 27 और n by 2 n by 2 cancel हो गया आपके सामने आगया 2a plus n minus 1 into d upon 2a dash plus n minus 1 into d dash is equal to 7n plus 1 by 4n plus 27 बहुत अच्छी बात है इस question में हाँ पर हमें चाहिए mth term am am क्या होता है a plus m minus 1 into d मेरी बात समझ में आ रही है आपको आपने का सर अब मेरे पास a होना चाहिए यहाँ तो 2a है तो 2 common ले लेंगे तो 2 जब common लेंगे तो यहाँ पर क्या बचना चाहिए यहाँ बचना चाहिए m minus 1 तो m minus 1 तब होना चाहिए 2m तो हमें एंड को डालना होगा तो हमें एंड को डालना होगा फुट एंड इस इक्वल टू आपने आंसर दे दिया होगा अगर आंसर दे दिया तो comment कर तो जल्दी से और बदा तो मुझे आपको समझ ना गया तो एंड को डालना होगा हमें 2m तो चाहिए चाहिए माइनस वन अल्रटी है तो माइनस वन एक और चाहिए तो 2m minus 1 तो अब देखते हैं डालके तो 2a plus n की जगां 2m minus 1 minus 1 b और दिवाइड बाइ 2a डाश plus 2m minus 1 minus 1 b dash is equal to 7n की जगां 2m minus 1 plus 1 upon 4n की जगां 2m minus 1 plus 27 और यहां पर धिहान से अगर आप देखो तो आ गया 2a plus 2m minus 2 into d जो हमने प्लैनिंग की थी वो हमारी या सक्सेस्फुल हुई 2a dash plus 2m minus 2 into d dash is equal to 7 into 2m 14m minus 7 plus 1 और 8m minus 4 plus 27 और यहां से आप लेलो 2 common और जैसे ही आपने 2 common लिया आगे आपके पास a plus m minus 1 क्योंकि 2 हम सबसे common लेंगे इसमें से भी लेंगे इसमें से भी लेंगे इसमें से भी लेंगे is equal to 14 plus 1 sorry 14m 14m minus 7 plus 1 minus 6 upon 8m minus 4 plus 27 is plus 23 और आपने 2 से 2 cancel किया और a plus m minus 1 d होता है am और a dash m minus 1 d dash होता है a dash m is equal to answer आगे आपका 14m minus 6 upon 8m plus 23 और यहां पर खतम होती है हमारी वीडियो जरूर इस वीडियो को लाइक करना अगर आपको अच्छी लगी हो तो और मिलते हम अपने नेक्स वीडियो में wish you all the best thank you so much